बहुत सारे लोगों का मैसेज आ रहा था कि वो iPhone 13 Pro और Pro Max को ख़रीदना चाहते हैं और वो जानना चाहते हैं कि इसके ऊपर कितना कैशबैक चल रहा है और कौन से credit card पर इसका कैशबैक मिलेगा और वो इसको फाइनेंस भी करवाना चाहते हैं, तो फाइनेंस की क्या-क्या ऑप्शंस हैं, इस वीडियो के अंदर हम ये बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कैशबैक की। कैशबैक जो है आपको वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिलेगा on H D F C credit card और debit card. Credit card पे चाहे आपको किश्तें करवानी है या नहीं करवानी है, तब भी आपको पाँच हज़ार रुपये कैशबैक मिलेगा। मतलब कि अगर आप किश्तें नहीं करवाना चाहते हैं और आप इसकी पूरी की पूरी पेमेंट credit card से करना चाहते हैं तो तब भी आपको जो है पाँच हज़ार रुपये कैशबैक मिलेगा। फॉर एग्जांपल iPhone 13 Pro जो है वो एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये का है। अगर आप जो अपने कार्ड से पूरी की पूरी पेमेंट करते हैं तो आपको ये फ़ोन जो है तकरीबन एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये के करीब मिलेगा। ऐसे ही 13 Pro Max का है। 13 Pro Max जो है एक लाख तीस हज़ार के करीब है। अगर आप पूरी की पूरी पेमेंट credit card से पेमेंट करते हैं तो आपको पाँच हज़ार रुपये का कैशबैक मिलेगा। तो ये फ़ोन जो आपको पड़ जाएगा एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये का आपको मिलेगा आफ्टर कैशबैक। अब बात करते हैं हम H D F C debit card की। आप अपने Hdfc के ए टी एम या debit card से भी इसको खरीद सकते हैं, पर उसके लिए आपको अपनी debit card की ई एम आई लिमिट जो है वो चेक करनी होगी। उसके लिए आपको अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से nine six four three double two double two double two, nine six four three double two double two double two पर जो मिस कॉल करनी होगी। मिस कॉल करने के बाद आपको एक मैसेज आएगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि आपके debit card की ईएमआई लिमिट क्या है। मतलब कि आप अपने debit card को एज ए credit card भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को ये पता तक नहीं होता कि उनके debit card पर भी credit card की ईएमआई लिमिट है और वो जो है बिना कैशबैक के ही फ़ोन को ख़रीद लाते हैं। तो आप इसको चेक कीजिए और मैसेज को देखिए, उसके अंदर अगर आपकी अच्छी लिमिट आ जाती है तो आप अपने debit card से भी इसको ख़रीद सकते हैं। पर आपको जो है इसके ऊपर कम से कम सिक्स मंथ्स की ईएमआई लेनी होगी, तभी आपको ये पाँच हज़ार रुपये कैशबैक मिलेगा और आपको ये ईएमआई जो होगी ये ज़ीरो कॉस्ट होगी। आपको कोई एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं करना है। पूरा का पूरा जितना भी इंटरेस्ट बनेगा वो एप्पल जो है Hdfc बैंक को दे देता है और आपको ये फ़ोन जो है वो ज़ीरो परसेंट पर मिलता है। पर दोस्तों कई लोग जो है वो पहली किस्त पे घबरा जाते हैं, वो देखते हैं कि उनको तीन सौ रुपये किस चीज़ के लग गए। Hdfc के अंदर क्या है कि अगर आपके पास credit card है या फिर debit card है, आप अगर उससे ईएमआई कन्वर्ट करते हैं तो उसमें फर्स्ट ईएमआई के अंदर तीन सौ के करीब जो है वो ईएमआई कन्वर्ट करने के चार्जेस लगते हैं। इसके अलावा जो है आपको कोई भी एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं लगती है। तो अगर आपके पास Hdfc debit card है और आपकी लिमिट आ गई तो आपकी तो लॉटरी लग गई। इसके बाद बात करते हैं हम फाइनेंस की। बहुत सारे लोग इस फ़ोन को फाइनेंस करवाना चाहते हैं, जैसे कि Bajaj finance से, Hdfc Finance से, ऐसी बहुत सारी कंपनियां जो है इसको फाइनेंस करती हैं। पर मैं आपको बता दूं कि iPhone 13 Pro और Pro Max पर कोई भी ज़ीरो कॉस्ट financing ऑप्शन नहीं है, जेस्ट को छोड़ के। Zest Money जो है वो आपको ज़ीरो बारह की ई एम आई देती है, मतलब कि आपको इस पर बारह किस्त मिल जाएंगी Zest Finance पे। उसके लिए आपको अपनी क्रेडिट लिमिट जो है वो चेक करनी होगी। अगर आपको अपनी क्रेडिट लिमिट नहीं पता है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पर जाकर आप अपनी Zest Money की अपनी ईएमआई लिमिट चेक कर सकते हैं। उसके लिए बड़ा सिंपल प्रोसेस है, आपको अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड इसमें डिटेल डालनी होती है, क्या काम करते हैं आप, कितनी सैलरी है। तो ये डिटेल डालने के बाद जो है आपको वहाँ पर एक क्रेडिट लिमिट मिल जाएगी। वो क्रेडिट लिमिट लेकर आप किसी भी स्टोर पर, एप्पल के ऑथराइज जो स्टोर हो जिनके पास पाइन लैब की मशीन है, वहाँ पर जाकर आप इसको फाइनेंस करवा सकते हैं और इस पर आपको 8% डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। 8% का मतलब अगर 1,20,000 का फ़ोन है तकरीबन उसका 8% आप निकाल लीजिए, उतनी आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। और बाकी जो है 12 किस्त जो रहेंगी आपकी वो ज़ीरो कॉस्ट ईएमआई रहेंगी, मतलब कि आपको कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं करना है और आपको ये फ़ोन जो है बहुत ही आसानी से आसान किस्तों पर 12 किस्तों पर मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप Bajaj finance से करवाना चाहते हैं या HDFC से फाइनेंस करवाना चाहते हैं तो मैं बता दूं उन पे आपको इंटरेस्ट बेयर करना होगा। फाइनेंस तो हो जाएगा पर आपको जितना इंटरेस्ट है, जैसे एक साल का है या दो साल का है, अगर आप फाइनेंस करवाना चाहते हैं तो उसके अंदर आपको इंटरेस्ट बियर करना होगा। तो ये फ़ोन जो आपको 1,30,000 का या 1,20,000 का है वो आपको इंटरेस्ट के साथ थोड़ा सा महंगा पड़ सकता है। तो ये कैसी लगी दोस्तों जानकारी? अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करना दोस्तों, अच्छा लगता है। और अगर आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। Thank you very much to watch this video. ऐसी ही वीडियोस के लिए बने रहे मेरे साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you very much, bye, take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।